है। सिचुएशन कैसी है? Passion, emotion, energy. ये पैशन, इमोशन, एनर्जी, एक्चुअली ये जो भी खुसूसियात हैं ये इंसान में पाई जाने वाली हैं। जब वो क्या कहते हैं कि वो चाहते हैं कि मैं ह्यूमन बीइंग अगर स्पिरिचुअल होना है या फिर उसको गॉड से करीब होना है, खुदा से उसे करीब होना है, तो वो सत्वा रहना चाहिए। सत्वा का मतलब गुडनेस, अच्छाई, उसके पास इल्म हो, वो एनलाइटेंड हो, उसको अल्लाह की या गॉड की रोशनी मिले, उसके अंदर सारे चीजें गुड गुड हो, उसको सत्वा कहते हैं। वो सत्वा state of mind, Rajas state of mind, tamas state of mind, ये तीन स्टेट ऑफ माइंड है। जैसी स्टेट ऑफ माइंड में जैसी पर्सनालिटीज खसूसियात नजर आएंगी, उसको उस आदमी की पर्सनालिटी को वो माइंड से क्या कहते हैं जाहिर किया जाता है। जिसके अंदर गुडनेस, एनलाइटनमेंट, नॉलेजफुल और बहुत ज्ञानी है, वो उसको सत्वा माइंड, स्टेट ऑफ माइंड का शख्स कहा जाता है। क्लियर समझ में आया आपको? Next, according to Sankhya view, प्रकृति, प्रकृति का मतलब क्या है बताइए? प्रकृति को बेसिकली, हाँ, nature, very.
नेचर।
Prakriti is the only active element while Purusha is inactive and only observes the experience. प्रकृति क्या करती है? हमेशा रहती, प्रकृति कभी नहीं मिटती। According to this philosophy, Prakriti is the cause of creation और प्रकृति कभी भी खत्म होने वाली चीज नहीं है। प्रकृति को उन्होंने बहुत बड़ा स्टेट दिया है। और पुरुषा क्या है? उसका भी रोल इंपॉर्टेंट है, बट वो इनएक्टिव है। जब ये दोनों है तभी क्रिएशन कंप्लीट होता है। Only when the spirit within recognizes that it is totally different from Prakriti and wishes to remove itself from its confines can be defined, can being attain moksha and salvation. ये प्रकृति और पुरुषा दोनों ही हैं जो मोक्षा या साल्वेशन, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की तरफ लेकर जाते हैं। ये कुछ क्वालिटीज हैं, सत्वा की क्वालिटीज हैं, ये रजस के हैं, ये तमस के हैं। ये क्वेश्चन थोड़ा बहुत 6 मार्क्स के लिए आ जाएगा, तो आप इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा। सत्वा में क्या होता है? तमस से लेते हैं, बुराई से, ठीक है। इनर्शिया होता है, एक तरह की एंजाइटी होती है और वो कभी कभी वेस्ट होते हैं, नेगेटिव उनके अंदर अंदर थॉट्स होते हैं, वो बहुत ही डिप्रेशन, इग्नोरेंस, जहालत और जो भी नेगेटिव एडजेक्टिव्स हैं तमस में हैं। रजस कौन सा है? एक मीडियम पर्सनालिटी जो डेली अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश कर रहा है। उससे भी बड़ा जो होता है, जो कंपैशनेट होता है, लोगों के बारे में सोचता है, उसके थॉट्स बहुत क्लियर होते हैं, उसकी लाइफ बहुत बैलेंस होती है, उसमें बहुत ओपननेस होती है, वो बहुत ही नॉलेजेबल होता है, एनलाइटेंड होता है। ये सत्वा स्टेट ऑफ माइंड, ठीक है। ये नहीं, नेक्स्ट है yoga.
तीन हम लोग पढ़ना है, तीन, एक है sankhya, दूसरा है yoga और तीसरा है nyaya. ठीक है, तो ये हो गया sankhya, दूसरा है yoga. yoga philosophy जो है, ये yoga philosophy इंसान को आजादी हासिल करने और निजात पाने का अमली तरीका या जरिया बताता है। वो मैंने इंग्लिश से इसलिए लिया क्योंकि उर्दू में काफी अजीब अजीब डिफिकल्ट अल्फाजों से भरा हुआ था वो, तो ये थोड़ा इजी में है, आप समझ सकते हैं। और हिंदुस्तान में कई तरह के yoga पर अमल होता है। आप में से yoga कौन करते हैं? टीचर्स के लिए तो अब कंपलसरी भी है ना yoga कराना स्कूल्स में।
स्टूडेंट को दिखाते हैं, वो भी yoga दिन का।
कौन दिखाते हैं? yoga टीचर दिखाते हैं, टीचर्स को नहीं सिखाते?
नहीं।
हायर स्टडीज में थी मैम, हाई स्कूल में रहता ज्यादातर, एलिमेंट्री स्कूल्स में नहीं रहता।
अच्छा, छोटे क्लासेस में। Okay okay, but government school में yoga सिखाया जाता है, सिखाया जाना चाहिए, ऐसा कुछ मैंने कहीं पढ़ा था। कर्नाटका का मुझे आइडिया नहीं, ठीक है, या फिर आप कहाँ से हैं मुझे उसका आइडिया नहीं है, बट yoga सिखाया जा रहा है, हो सकता है हाई स्कूल्स में सिखाया जा रहा हो। एनी how, yoga के कुछ आसन होते हैं जो बहुत वाकई में सेहत के लिए अच्छे होते हैं, करना चाहिए। मैं नहीं करती, बट I suggest. Okay, तो जिस तरह से sankhya को किसने डिस्कवर या sankhya philosophy किसने दी थी?
Kapila Muni.
Kapil Dev.
Very good. उसी तरह से पतंजलि जो है, पतंजलि फिलोसोफर ने yoga philosophy को कंट्रीब्यूट किया, yoga philosophy को बताया, दिया, और उन अकॉर्डिंग टू पतंजलि yoga बहुत एक ऐसी थॉट है, ऐसा काम है जिसकी वजह से इंसान आजाद हो जाता है। ठीक है, अब ये yoga sankhya philosophy के नजरिया तो पहलू, जो भी थॉट्स थे ना sankhya में, उन sankhya को प्रैक्टिकली लाइफ में इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए yoga सपोर्ट करता है। दोनों फलसफे ये मानते हैं कि आजादी और निजात के लिए इल्म बहुत जरूरी और कभी भी अनअवॉइडेबल है, वो करना ही, इल्म हासिल करेंगे तभी हम लिबरेटेड होंगे, तभी हम सारे पेन से मुक्त हो जाएंगे, आजाद हो जाएंगे। ठीक है, इस इल्म को हासिल करने के लिए इंसान को उसकी जिस्मानी और ज़हनी ख्वाहिशात को दबाना होगा। yoga बहुत आसान नहीं है, इसको करने के लिए बेसिकली sankhya को समझने की जरूरत है। sankhya की थ्योरी के बेसिस पर yoga के प्रैक्टिसेस होंगे और yoga के प्रैक्टिसेस करने के लिए बहुत सारे सेक्रीफाइसेस की जरूरत है। ठीक है, अपने जिस्म, अपने हवास, ज़हन, अकल और खुद ही नहीं, अना पर काबू हासिल करना होगा। जो भी हमारे अंदर बैड ऑब्जेक्ट्स है ना, बैड ऑब्जेक्ट जैसे कि बहुत ज्यादा ग्रीड है, लालच है, बहुत ज्यादा जेलसी है, ये सब चीजें हैं, उनको सबको दबा के हमें अपनी ख्वाहिशात को दबा के हम yoga कर सकते हैं। yoga मतलब वो जो थ्योरेटिकल sankhya का प्रैक्टिकल, ठीक है। इसके जरिए हम अपनी हकीकत को पहचान सकते हैं, क्योंकि हमारी हकीकी जात इन सब से बेनियाज है। Just a moment. Okay, ठीक है, कहाँ थे हम? हाँ, अच्छा, इसके जरिए यानी yoga के जरिए हम अपनी हकीकत को पहचान सकते हैं, क्योंकि हमारी हकीकी जात इन सबसे बेनियाज है। ओके, ये सब थॉट्स जो है बिल्कुल है जैसे हमारे sufism में होते हैं, जो हम आगे देखेंगे, ठीक है। अब yoga के कुछ उसूल हैं, ये सब जो उसूल हैं वो सब आप अच्छे से पढ़ लेना। इसका हो सकता है yoga के उसूलों की वजाहत कीजिए, ये सवाल आपको आएगा तो आपको ये जवाब लिखना है। क्या लिखना है वो सारे कि वो ये yoga जो है वो एक ताकत है, ऐसी ताकत है जिसके जरिए एटम की तरह बारीक तरीन और नजर ना आने वाले बन सकते हैं। तो क्या इन sankhya में क्या बताया गया था कि ये जो दुनिया है ये पूरी एक मैटर है और वो मैटर के हम सब हिस्से हैं, जैसे पूरा पानी है, ठीक है। अब God itself is involved in this पानी, पूरा पानी है, वो पानी के अंदर समझो अलग अलग आइस के आइस पार्टिकल्स हैं। क्या आइस पार्टिकल्स या बर्फ जो होती है वो पानी है या नहीं है, ये बताइए आप।
पानी ही है मैम।
पानी ही
पानी का हिस्सा।
हाँ, पानी है।
पानी की दूसरी शक्ल है, ठीक है ना। तो उसी तरह से इनका ये मानना है कि ये पूरी जो दुनिया क्रिएशन उस जिसमें गॉड भी शामिल है, ये सब कुछ एक ही है, लेकिन इसकी शक्लें अलग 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 एटम की जैसे हम बारीक बारीक हैं, ठीक है, ऐसा इनका मानना है। ये वो ताकत है जिसके जरिए रुई की तरह हल्के बनकर हवा में उड़ सकते हैं। यानी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन जब हासिल होता है, खैर हम लोगों को हासिल नहीं हुआ इसलिए हम वो फीलिंग नहीं फील कर सकते, लेकिन जिस किसी ने ये फील किया है, ऋषियों मुनियों सूफीज ने, वो सच में अपने आप को बहुत लाइट फील करते हैं, क्योंकि उनके अंदर दुनिया की कोई भी क्या कहते हैं उसको, दुनिया की कोई बुराइयां मौजूद नहीं होती है, दुनिया की तरफ उनका ध्यान बिल्कुल कम होता है, तो बिल्कुल दुनियावी ख्वाहिशात से वो बिल्कुल परे होते हैं, उनके अंदर मौजूद नहीं होते।
दुनियावी ख्वाहिशात नहीं होती।
उनके अंदर सिर्फ एक ही ख्वाहिश होती है कि हम फाइनली अपने गॉड से मिल जाना, उसको समझना, उसको जानना, उससे अपनी दोस्ती करना, वो उनका सोच रहती है, ठीक है। और फिर yoga ऐसी ताकत है जिसके जरिए पहाड़ों की तरह बड़ा बना जा सकता है। यानी क्या है, ये अकॉर्डिंग टू yoga या sankhya जो भी है, इससे एक दिमाग, उनके जहन में एक बात ये होती है कि हम खुदा से जुदा नहीं हैं, खुदा हम सब एक हैं। तभी तो स्पिरिचुअलिज्म उसी को कहते हैं। खुदा को अपने आप से जोड़ना या खुदा से जुड़ जाना, उसी को स्पिरिचुअलिज्म कहते हैं। तो ये इनका पूरा स्पिरिचुअल थॉट प्रोसेस है जिसके हिसाब से ये उन्होंने कहा है, ठीक है। और फिर ये yoga के और भी कुछ कुछ ये हैं उसूल, आप उसको देख लीजिएगा, आपकी किताब में पूरी तरह से क्लियर है। और नेक्स्ट है nyaya. ये nyaya संस्कृत लफ्ज है, इसके माने मजमून की तफसीलात में जाने के होते हैं। nyaya यानी वो भी कहते हैं ना न्याय करना, तो
इंसाफ।
इंसाफ, इंसाफ।
वो वाला नहीं है। यहाँ मजमून की तफसीलात यानी वजाहत, क्लियरिटी और क्लैरिटी, ये सब कुछ है। इसमें मजमून का तज्जियाती मुताला मंतकी अंदाज में किया जाता है। इसका मतलब है कि we analyse the subject, जो भी इल्म है, हाँ कोई सा भी इल्म है, उस इल्म को तज्जियात यानी एनालाइज करते हैं। एनालाइज यानी उस इंफॉर्मेशन को छोटे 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 तोड़ के समझने की कोशिश करना, और that to logically, कुछ एक मंतक रहना उसके बेसिस पर। nyaya को तर्क विद्या, तर्क यानी क्या होता है? तर्क जानते हैं आप, हिंदी का लफ्ज है।
छोड़ना।
तर्क उर्दू में छोड़ना, हिंदी में लॉजिक, ठीक है।
हम्म,
<laughs> तर्क का मतलब उर्दू में छोड़ना और हिंदी में जो है तर्क लगाना, यानी उसमें कोई लॉजिक लगाना, उसका कॉज रिलेशनशिप ढूंढना। वजूहात का इल्म है और विद्या यानी मुबाहिसे का इल्म भी कहते हैं। इस फलसफे ने मंतक के जरिए इल्म पर रोशनी डाली है। जो भी नॉलेज हासिल होती है वो लॉजिकल होती है, रैशनल होती है, यानी उसका कुछ जवाज होता है, वो समझने की कोई वजह होती है, पढ़ने की कोई ऐसे ही कोई इल्म क्रिएट नहीं होता, उसके पीछे कुछ लॉजिक होता है। इनके नजदीक इल्म का मतलब अशिया का इजहार है। वो कहते हैं कि इल्म के जरिए अशिया चिराग के मानिंद रोशन हो जाती है। अशिया मतलब वो अशिया नहीं, बस स्पिरिचुअल वाली। कि ये फिलसफा हमें दर्ज ज़ैल ये चार चीज हैं। परहेज करना, परहेज करना किससे परहेज करना, इनका न्याय का ये है कि दुखों से परहेज करना।
दुखों से।
अब दुखों से परहेज करने के लिए क्या करना? दुख की वजह ढूंढना। दुख की वजह क्या होती है?
ख्वाहिश।
ख्वाहिश। हम अमूमन हमारी दुख की वजह क्या होती है बोले?
ख्वाहिश का पूरा ना होना।
आप कब दुखी होते हैं, आप कब परेशान उदास होते हैं?
उम्मीदें पूरी ना होने पर।
यस, कोई बात ना मानने पर, कोई चीज ना मिलने पर, कोई करेक्ट टाइम पे ना होने पर क्या होता है? दुख होती है। तो वो दुख कुछ नहीं होना मतलब हमारी जो ख्वाहिश है, हम कोई अच्छा बिहेव नहीं करा, हमारे एक्सपेक्टेशन पे नहीं उतरा, उन्होंने हमसे अच्छी बात नहीं की, हम दुखी हो जाते हैं, ठीक है। तो ख्वाहिशात और जहालत, जहालत यही है। जहालत क्या है? अक्सर हम में से बहुत, जहालत का मतलब सिर्फ एजुकेटेड, जहालत का मतलब अनएजुकेशन नहीं है, इलिटरेसी नहीं है। जहालत का मतलब वो सोच है, वो फिक्र है, वो दिमाग का वो स्टेट है जिसमें हम चीजों को लॉजिकली नहीं समझते। हम कभी-कभी ऐसा नहीं सोचते कि ये सामने वाले ऐसा बिहेव करें तो उसके पीछे कोई रीजन होगा, उनका बिहेवियर ऐसा है तो उसके पीछे कोई रीजन होगा। ये वाली सोच ना आती है हमारे जहन में, आती ही नहीं फौरन। जैसे ही उन्होंने कुछ कह दिया हम फौरन उलट कर उनसे कहेंगे। क्यों चुप रहेंगे हम? हम नहीं चुप रहेंगे। तो वो जब हम चुप नहीं रहकर उनको फौरन उनके ही टोन में बात करते हैं तो उससे जाहिर होता है कि हम जाहिल हैं, हम नहीं समझ रहे हैं कि वो ऐसे क्यों कह रहे हैं। हो सकता है वो उनकी जहालत हो, हो सकता है वो उनकी परवरिश हो, हो सकता है वो सामने वाले का क्या इग्नोरेंस हो, उनको समझ नहीं आ रहा होगा, वो किसी परेशानी में मुब्तला होंगे। That we should understand. कोई भी स्टूडेंट जानबूझकर कोई भी गलती नहीं करता है, तो टीचर को अंडरस्टैंड करने की जरूरत है कि वो ऐसा क्यों कह रहे हैं। कल मैं थोड़ी देर के लिए परेशान हो गई, मैं जब जब भी सवाल पूछ रही हूँ मेरे स्टूडेंट जवाब देते रहे। सेकेंड क्लास में, ये फर्स्ट वाली क्लास है, तो सेकेंड क्लास में मैंने सवाल पूछा तो किसी ने ठीक से जवाब नहीं दिया, लेकिन वो सब तो टीचर्स हैं, सब सवालों के बेसिक सवालों के सारे सब टीचर्स को जवाब तो सब आते हैं, आपको भी सब आते हैं, लेकिन उन्होंने मुझे क्यों नहीं जवाब दिया। मैंने लास्ट में उनसे कैमरा ऑन करने के लिए कहा जब बिल्कुल बिल्कुल क्लास खत्म होने पर थी, तो उन्होंने कैमरा ऑन किया। मैंने देखा most of the teachers were in bus, तो मुझे बहुत बुरा लगा कि मैंने उस पल नहीं सोचा था। बाद में मैं समझ गई कि कोई रीजन है, क्योंकि आप टीचर से आपको बेसिक इंफॉर्मेशन तो होती है, लेकिन कुछ वजह होती है जिसकी वजह से सामने वाला कुछ उनका रिएक्शन वैसा होता है। ये समझना क्या है, दुख की वजह दूर करना, दुख की वजह जानना और उसको अवॉइड करना। अब दुख की वजह करने के लिए क्या करना, ख्वाहिशात को मारने के लिए क्या करना, इनका कहना है ख्वाहिशात को खत्म करना है, दुख से निजात, पहले वजह जाने हम, फिर उसके दुख से निजात, यानी दुख हमारी जिंदगी से दुख चला जाना, तो हम क्या करना, उसको परहेज करना, हम ख्वाहिशात को अपने अंदर पैदा होने नहीं देना, एक्सपेक्टेशन छोड़ देना, सिचुएशन को एक्सेप्ट करना, शुक्र और सब्र से रहना, ऐसा nyaya कहता है, nyaya philosophy. और फिर कतई परहेज करने के लिए क्या करना है, हकीकी इल्म को जानने की ख्वाहिश पैदा करना है, ठीक है।
तो ये तीन हमारे स्पिरिचुअल क्लास sufism से पहले ये तीन डिफरेंट फिलोसॉफिकल स्कूल्स थे या बेंट ऑफ माइंड था, फिलोसफीज थे जो हमें इस आपके सिलेबस में कंप्लीट करनी है। ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट है तसव्वुफ, जिसे sufism भी कहा जाता है। Anybody knows about Sufism? आप sufism जानते हैं या तसव्वुफ को जानते हैं?
खुदा की याद में।
नहीं मैडम, नहीं मैडम।
नहीं जानते। <laughs> Thank you. किसी ने नहीं करके भी जवाब देना बहुत अच्छा लगता है। तसव्वुफ अहवाल को हक के साथ कायम रखने का नाम है। अहवाल यानी हमारे state of life, state of mind, हक यानी रब, खुदा, उसके साथ कनेक्टेड रहना ऑलवेज 24 आवर्स, नींद में भी। तो इस स्टेट को कहते हैं तसव्वुफ। ठीक है, तसव्वुफ एक प्रैक्टिस है, तसव्वुफ एक थॉट है। तसव्वुफ थॉट कैसे है? हमेशा याद इलाही में रहना। और स्टेट ऑफ प्रैक्टिस कैसे है? उसकी याद में ही हर काम को करना। ठीक है, यानी हर प्रैक्टिस में, हर काम में रब को शामिल करना और उसकी याद से गाफिल एक सेकंड के लिए भी नहीं होना, ये इस इल्म को तसव्वुफ कहा जाता है। कश्फ़ुल महजूब एक बहुत मशहूर किताब है, किसी ने इस किताब का जिक्र सुना है? जानते हैं आप इस किताब के बारे में? कश्फ़ुल महजूब मेरे ख्याल से नियाज बे नियाज रहमतुल्लाह अलैह की एक किताब है और इस किताब में तसव्वुफ के बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स के बारे में लिखा है।
जी नहीं मैम।
तसव्वुफ भी एक philosophy है जिसमें जिस philosophy के अकॉर्डिंग बंदा अपने रब से मिलने जुड़ने के लिए पूरी जिंदगी स्ट्रगल करता है, सोचता है और इल्म को जानने की कोशिश करता है। ठीक है, तसव्वुफ उस तर्ज़ जिंदगी का नाम है जिसमें बंदा गैर अल्लाह से मुंह मोड़कर अपने माबूद महबूब के साथ बेलौस रिश्ता कायम कर लेता है। अब गैर अल्लाह का मतलब क्या है? गैर अल्लाह क्या होता है? सब कुछ तो अल्लाह ही है ना। ठीक है, नतीजतन इस ताल्लुक़ बंदगी से उसे वो रूहानी लज्जत, लुत्फ, कैफ नसीब होता है जिसे इकबाल की ज़बान में, इकबाल ने अपने अशार में बहुत जिक्र किया है। वो एक शेर भी यहाँ लिखा हुआ है। अब तसव्वुफ का मतलब है अल्लाह ताला से जुड़ना, अल्लाह ताला के बारे में सोचना, उसकी याद में रहना, किसी और चीज के साथ उसे मजा नहीं आना। जब बंदा तसव्वुफ वाले स्टेज में पहुंच जाता है, तो वो जब वो सूफी बन जाता है तो उसे दुनिया की चीजों में ज्यादा दिलचस्पी या बिल्कुल दिलचस्पी नहीं होती है, या अगर दुनिया के साथ रह भी रहा है तो वो अटैच दुनिया की चीजों से नहीं होता है, अटैच सिर्फ अल्लाह के वजूद, अल्लाह से होता है, यानी अपने माबूद से होता है, अपने क्रिएटर से होता है, ना कि चीजों से। अब दुनिया में रहकर भी अल्लाह से कनेक्टेड रह सकते हैं, वो बहुत मुश्किल स्टेज है, बहुत बहुत मुश्किल स्टेज है। तो उस स्टेज को भी क्या कहते हैं, सूफी कहते हैं, और वो जो इल्म है उसको sufism कहा जाता है। ठीक है, according to your text book, असल में sufism क्या है वो अलग चीज है, लेकिन आपके टेक्स्ट बुक में जो दिया गया है, आप क्योंकि उसी पर आपको सवाल जवाब लिखने हैं, तो तसव्वुफ के बुनियादी उसूल मंदरजा ज़ैल हैं, ईमान, इस्लाम, एहसान। अब ये तीनों चीजें आप मुझे बताएंगे। ईमान तो आप सब लोग जानते हैं, what is ईमान? ईमान क्या है?
अल्लाह पर एक अल्लाह को मानना।
और सिर्फ अल्लाह को एक मानना, और
आसमानी किताबों पर मानना और नबियों और रसूलों को मानना और आखिरत पर ईमान रखना।
वेरी गुड, वेरी गुड, हाँ, ईमान
इस्लामी अकीदा व अमल का नाम।
और अपने नफ्स को काबू में रखना।
यस,
अकीदा व अमल का नाम।
जी, वेरी गुड, ईमान मुजमल और ईमान मुफस्सिल जो है उस पर ईमान रखना, मानना कि अल्लाह एक है, अल्लाह के नबी रसूल है, अल्लाह ने जो जो किताबें, चीजें, जन्नत, दोज़ख, ये सब चीजों पर यकीन रखना ही हमारा ईमान है।
ईमान मुजम्मल, ईमान मुफस्सल पे ईमान।
यहाँ हम लॉजिकली नहीं सोचना, अरे जन्नत हो कैसे सकती है, ऐसे कैसे हो सकता है मरने, ये थॉट हमारे दिमाग में आ गया तो हमारा ईमान डगमगा गया। लेकिन मुसलमानों में हम देखते हैं ना कि ईमान बहुत, मतलब ईमान है तभी तो इतनी अच्छे से नमाज पढ़ते हैं। 5 वक्त की नमाज कौन, अल्लाह ताला तो अटेंडेंस नहीं ले रहे, कोई भी अटेंडेंस ले रहे कि आप मेरी क्लास क्यों बैठे हैं, आप अटेंडेंस की वजह से बैठे हैं। तो वैसे हम अल्लाह की जो 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं वो अटेंडेंस की वजह से पढ़ते हैं? नहीं, हमें अल्लाह से बात करनी होती है। नमाज किस लिए पढ़ते हैं? नमाज का मतलब अल्लाह से कलाम करना, अल्लाह से बात करना, वो सारी बातें बताना कि we love you अल्लाह, हम आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं और तुझी को बड़ा मानते हैं। हम बोलते हैं ना सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर। तो नमाज में हम हर वक्त अल्लाह से बात करते रहते हैं वहां पे अच्छे से हमें। और नमाज इसीलिए वैसे पढ़नी चाहिए कि अल्लाह ताला हमारे सामने है और हम अल्लाह ताला को देख रहे हैं। ऐसा तो नहीं होगा ना हम अल्लाह ताला को नहीं देख सकते, उतने बड़े नहीं हैं। तो ये सोच लेना कि अल्लाह ताला हमें देख रहे हैं, हमारे सामने है और हम उनसे कलाम कर रहे हैं। This is our ईमान। फाइन। नेक्स्ट इस्लाम। इस्लाम क्या है? बेसिकली इस्लाम एक रिलीजन है, ठीक है। कैसा रिलीजन है? इस्लाम में किस चीज पर अमल किया जाता है?
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलना।
कुरान व हदीस।
ओके, एक लफ्ज है जो जिसकी पाबंदी करना ही इस्लाम है। ये सब जो कह रहे हैं ना वो सब उसी में शामिल हो जाएगा, उसको कहते हैं।
शरीयत।
शरीयत की पाबंदी।
Very good.
शरीयत।
शरीयत जो है उसकी पाबंदी। शरीयत का मतलब क्या होता है? समझ लो शरीयत का मतलब वो गाइडलाइंस हैं, इस्लामिक गाइडलाइंस हैं जिसको हमें फॉलो करना ही है, ठीक है, उसको ना करने की कोई गुंजाइश नहीं है। उसमें तरमीम हो सकती है क्या? शरीयत में तरमीम कर सकते हैं?
नहीं। नहीं, नहीं।
जी नहीं मैम।
कुछ भी चेंजेस थोड़े बहुत आगे पीछे कर सकते हैं। हम तो बहुत नॉलेजेबल हैं ना, इसलिए।
शरीयत एक अल्लाह का कानून है जिसको बदला नहीं जा सकता।
Very good. तो शरीयत वो कानून है जिसे अल्लाह ताला ने बनाया है और उसमें तरमीम की गुंजाइश नहीं है। उसकी वजह ये है क्योंकि अल्लाह से बढ़कर सोच रखने वाला दुनिया में कोई नहीं है, दुनिया के बाहर भी कोई नहीं है, बल्कि पूरी कायनात में कोई नहीं है। तो अल्लाह ताला ने बहुत सोच समझकर शरीयत के कवानीन को बनाया है। उसको फॉलो करना, ब्लाइंडली फॉलो करना, विदाउट एनी क्वेश्चन फॉलो करना, विदाउट एनी, क्योंकि लॉजिक और रैशनल और सारी चीजें अल्लाह ताला को पता है, उसी के हिसाब से अल्लाह ताला ने बनाया है, उसे हम तरमीम नहीं कर सकते। तो ये जो है वो इस्लाम है हमारा। और नेक्स्ट एहसान, किसका एहसान मानना है हमें,
अपने रब का।
क्यों मानना?
अल्लाह ताला ने बहुत सारी नियामतें हमें दी हैं।
और अल्लाह सिर्फ दिया है इसलिए हम एहसान मानना क्या?
सबसे पहले तो
वो लायक इबादत है।
अल्लाह ने हमको ईमान में पैदा किया।
हर वो काम जो आप किसी बदले के उम्मीद के बगैर करते हैं, वो एहसान होता है।
Okay, correct. तो अल्लाह ताला हम पर एहसान करें, कैसा मालूम? हमें चीजें देते हैं, वो एहसान करना वो तो अलग चीज है। उन्होंने हमें पैदा किया, इस सिचुएशन में डाला, यहाँ बिठाया, अपना बंदा बनाया, यही बहुत बड़ा एहसान है अल्लाह ताला का, ठीक है। तो ये तीनों चीजें sufism के क्या है, ये बुनियादी उसूल हैं। ये तीनों उसूल या इनको, ये उसूलों को मानना ही sufism है। अब क्लियर हो गया। इसमें और भी बहुत मजीद सारी चीजें हैं, आप उसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा। अलग अलग तसव्वुफ के कॉन्सेप्ट्स भी दिए गए हैं, कोई दो कॉन्सेप्ट की वजाहत करने के लिए सवाल पर में आ सकता है, तो आप उसकी तैयारी करके रखिए। सारे कॉन्सेप्ट नहीं आएंगे, बट दो कॉन्सेप्ट आपको आएंगे जिसके बारे में आपको वजाहत करनी होगी। That's it. Next, मगरबी फलसफे मकातिब, western school of philosophy. Western school of philosophy के बारे में कुछ जानते हैं आप लोग? वेस्टर्न स्कूल ऑफ philosophy क्या है? जिस तरह हिंदुस्तान की philosophy थी, जो हिंदुइज्म की philosophy थी वो sankhya, nyaya, वैशेषिका और वेदांता, ये सब कुछ थे। और मुसलमानों की या मुस्लिम की जो फिलोसफीज थी जिसमें sufism है, और that is not only restricted to ये इंडियन सिचुएशन में, बट है इस्लाम, एहसान और क्या ईमान, ये तीन चीजों को फॉलो करने वाला ही तसव्वुफ का इल्म जान सकता है, ठीक है। तो ये तो हो गए इंडियन। वैसा ही मगरबी फलसफा भी है। तो मगरबी फलसफा क्या है? मगरबी फलसफे में डिफरेंट डिफरेंट आइडियोलॉजीज या डिफरेंट डिफरेंट फिलोसफीज हैं, जिस philosophy का सबसे पहला है वो idealism है। idealism यानी किसी एक आइडियल को मानना और उसी पर अपनी पूरी जिंदगी को गुजारना, उसे कहते हैं idealism. क्या है, हमारे सोसाइटी के कुछ नॉर्म्स और कुछ वैल्यूज होते हैं, कुछ इकदार होते हैं, उसमें हमें बेस्ट अपनी लाइफ को गुजारना या बेस्ट सिचुएशन को लाना, उसी को क्या कहते हैं फलसफे। यहाँ पर तसव्वुरियत दिया गया है नाम, ठीक है। फलसफे तसव्वुरियत बहुत सारी और मुतना शक्लें इख्तियार करता है। मतनू, मतनू मतलब तनु से है शायद ये, तनु यानी वेरिएशन या वेरिएबल्स, ओके। बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग मुख्तलिफ किस्म की शक्लें इख्तियार करता है। इन सब का बुनियादी मफरूज़ा ये है कि ज़हन या रूह दुनिया का लाजमी मादा है, ठीक है। और ये फिर ये भी कहीं ना कहीं आइडियलिस्टिक जो थे, ये है आइडियलिस्टिक जो थ्योरी है वो स्पिरिचुअलिज्म से कनेक्ट करती है, ओके। फलसफे तसव्वुरात इस बात का दावा करता है कि हकीकत ख्यालात, तसव्वुरात, ज़हन और नफ्स पर मुश्तमिल होती है, ना कि मादी चीज़ों और कुव्वत पर। ये प्रैक्टिकल नहीं है, प्रैक्टिकल प्रैग्मेटिस्ट है ना, प्रैक्टिकल लाइफ कैसी है, लाइफ प्रैक्टिकल है, ये भी एक थ्योरी है, ये भी एक नजरिया है, एक भी philosophy है, लेकिन उसकी बिल्कुल बरक्स मुख्तलिफ अपोजिट philosophy क्या है, आइडियलिस्टिक philosophy है या idealism जिसे कहा जाता है वो है। ये प्रैक्टिकल या मादी चीजों पर मुनहसिर नहीं है, ये ख्यालात पे है, तसव्वुरात पे है, ज़हन में जो आइडियाज आते हैं आइडियाज पर डिपेंड करती है। नेक्स्ट जो है फितरियत की तारीफ, यानी naturalism जिसे कहा जाता है, है ना, naturalism. फितरियत वो नजरिया है जो फितरत को खुदा से अलग करता है, रूह को तबई अंसर के मातहत मानता है, कवानीन को बरतर बनाता है। ये नेचर, प्रकृति को जैसे उन्होंने गॉड समझा ना, वैसे naturalism भी नेचर है जो हमारी जिंदगी को चला रहा है। इनका philosophy ऐसा, नेचर ही है हमारा गॉड है, नेचर ही नेचर ही इम्पोर्टेंट है, गॉड के बाद नेचर ही बहुत इम्पोर्टेंट है जो हमारी लाइफ स्टाइल को, लाइफ को चला रहा है ऐसा। और ये रूसो के मुताबिक हर शय अच्छी है, अकॉर्डिंग टू रूसो अच्छी है मतलब वो जरूरी है, तभी नेचर ने उसको एग्जिस्टेंस दिया है, उसकी तश्कील हुई है, उसकी पैदाइश हुई है, वो हमारे साथ हमारे बीच है, ऐसा रूसो का मानना है। अच्छी है मतलब उसका ये है। जब वो फितरत के खालिक के हाथों से आती है और हर शय इंसानों के हाथों से बिगड़ जाती है। तो नेचर क्या है? वो बहुत प्योर है, खालिस है, और वो अल्लाह की तरफ से, गॉड की तरफ से, क्रिएटर की तरफ से आता है। लेकिन जैसे ही दुनिया में आता है वो बिगड़ जाता है। तो वो बिगाड़ नेचर नहीं करता है बल्कि इंसान करते हैं, लोग करते हैं, ऐसा उनका naturalism का philosophy है।
इंसान का।
Do you agree with this? <laughs> नहीं, कुछ हद तक मानते हैं, कुछ हद तक हम लोग आइडियल भी होते हैं, यानी हमारी लाइफ में idealism भी होती है, और कुछ हद तक हमारी जिंदगी में naturalism भी होती है। अब आगे हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या होगा, हाँ तो समझ में आएगा। अब फितरियत के उस अहम खुसूसियात क्या हैं? फलसफा फितरियत फितरियत की तरफ वापस होने पर जोर देता है। नेचर की तरफ से सब चीजें आई और नेचर की तरफ ही सब चीजें जाएंगी, ऐसा उनका मानना है। बच्चा तालीम के लिए नहीं है, तालीम बच्चे के लिए, ऐसा उनका मानना है। समझ गए आप? बच्चा तालीम हासिल करने के लिए नहीं है बल्कि तालीम बनी बच्चे के लिए है। इसमें डिफरेंस लग रहा है आपको?
जी मैम, यहाँ पर बच्चे की अहमियत दी जाती है, तालीम की अहमियत नहीं, मतलब बच्चा ज़्यादा अहमियत रखता है।
वेरी हाँ, और मैं अक्सर सवाल सब लोगों से पूछती हूँ, जब भी कोई एक सवाल, परेशानी, प्रॉब्लम या लेकर आते हैं, तो जिंदगी में वो चीज है क्या, वो चीज में जिंदगी है? अगर हमने अपने मार्क्स में अपनी जिंदगी ढूंढी, अपने सक्सेस में अपनी जिंदगी ढूंढी, घर बनाने को अपनी जिंदगी बना लिए, तो जिंदगी बेकार है।
Build 21st century skills with student passes that.
क्योंकि जिंदगी का हिस्सा है ये सब चीजें। इल्म जिंदगी का हिस्सा है, सेहत जिंदगी का हिस्सा है, बहुत सारी एसेट्स, प्रॉपर्टी, बहुत सारी डिग्रियां, सब कुछ जिंदगी का हिस्सा है, जिंदगी नहीं है। जिंदगी बहुत बड़ी चीज है, उसमें ये सब छोटी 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 चीजें हैं, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या हो गई है? जिंदगी। और नेचर में क्या है? naturalism के अकॉर्डिंग बच्चा है, ठीक है। इसलिए तालीम बच्चे को मरकज मानकर दी जाती है। आजकल naturalism जो है वो क्या करते हैं, बच्चा चाइल्ड सेंटर्ड अप्रोच को मानते हैं, तिफ्ल मरकूज तालीम को फरोग देते हैं, ठीक है। फलसफा फितरत के मुताबिक बच्चों को तालीम अल्फाज की शक्ल में नहीं बल्कि अमली तौर पर दी जाए, यानी उनको एक्सपीरियंशियल learning सिखाई जाए, तजुर्बे से, अमल से, वो प्रैक्टिकली कर करके चीजों को, कॉन्सेप्ट को, तसव्वुर को समझने की कोशिश करें। बच्चे को हम ऐसी सिचुएशन प्रोवाइड करें, ऐसा माहौल उसको उनको फराहम करें जिस माहौल में वो जो सिखाना हम चाहते हैं वो सीख जाए, ठीक है। ये नहीं कि उनको ये अल्फाजों से इसको शम्सी तवानाई कहते हैं, इसको फ्रिक्शन कहते हैं, इस तरह से उनको नहीं सिखाना है, बल्कि उनको सिखाने का तरीका सिचुएशन बनाकर देना है जिसमें वो बच्चा खुद ब खुद सीख जाएगा। बच्चों को खुद करके सीखने और तजुर्बात के जरिए अपनी रफ्तार से तालीमी तरक्की के मौके फराहम किए जाएं। ठीक है, ये तो मैंने बता दिया। लड़के और लड़कियों को अलहदा तालीम नहीं बल्कि इनको इज्तिमाई तौर पर तालीम देनी चाहिए। ठीक है, ये इनका naturalism का सजेशन है, रिकमेंडेशन है, naturalism की philosophy है, इनकी सोच है। तो आप लोगों की क्या सोच है, लड़के लड़कियों की अलहदा होनी चाहिए क्या को education होना चाहिए? दोनों होना चाहिए? जल्दी से बताना।
इब्तिदाई में अगर है तो
तो education होना चाहिए।
नहीं मैम,
मौजूदा जदीद दौर के हिसाब से तो अलग-अलग बेहतर है।
कितना अलग अलग ठीक है तो
इब्तिदाई जमातों में को education है तो चलता मैडम, लेकिन हायर स्टडीज में सेपरेट होना चाहिए।
क्यों?
डिस्टरबेंस नहीं रहता ना मैम, बच्चे तालीम के ऊपर ही जोर देते हैं।
अच्छा, क्योंकि आप टीचर्स हैं ना, आपके पास बहुत सारे प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस हैं प्रॉब्लम्स की, इसलिए पूछ रही हूँ।
अगर हम हायर स्टडीज में कोई education नहीं देंगे तो अपर हायर स्टडीज में जो बच्चियां हैं वो कंफर्टेबल फील नहीं करेंगी कोई education को और फिर आगे नहीं बढ़ सकेंगी। फिर तो अपर हायर स्टडीज तो कोई education है टोटली, और आगे जो उनका फ्यूचर में जॉब वगैरह जो भी है उनका, तो उसमें भी उनको बहुत हार्ड होगा कोलैबोरेट करने में।
अच्छा, सही है, मेरा भी मानना ऐसा ही है। मैंने अपने बच्चों को तो, मैंने अपने लड़कों को भी कोई education में नहीं डाला है, लड़कों वाली स्कूल में डाला है, लड़की को लड़की वाली स्कूल में डाला है। मुझे ऐसा लगता है कि ये जो पढ़ने वाली फर्स्ट स्टैंडर्ड से लेकर 10th standard की क्लास है, उसमें स्पेशली बच्चों को पूरा फोकस जेंडर पे नहीं, अदर जेंडर को सोचने में, जानने में, उनकी डिस्टर्बेंस ना लेते हुए सिर्फ सेल्फ फोकस्ड होना है, उनको अपने कॉन्सेप्ट्स को बेहतर से बेहतर बनाना है, प्योर रहना है, उनको अच्छे से सोचना समझना, वो जो उनको उस जिस उम्र में जो उनको सीखना है वो सीख लें तो ज्यादा बेहतर है। तो अपना अपना नजरिया है, naturalism का ये नजरिया थोड़ा थोड़ा मैं नहीं मानती हूँ, ठीक है, और जरूरी भी नहीं है कि सारे फिलोसफीज को हम माने और एक्सेप्ट करें।
बिल्कुल सही है मैम।
Okay, that's not possible also. बच्चों को आजादाना माहौल फराहम किया जाए, I believe this. और ये हम सब लोग आजकल सारे पेरेंट्स, सारे टीचर्स अपने बच्चों को आजादाना माहौल दे रहे हैं, काफी डेमोक्रेटिक हो गए हैं। बच्चे हमसे सवाल पूछ सकते हैं, बच्चे जवाब दे सकते हैं, हमसे आर्ग्यू कर सकते हैं। तो जो भी है आजकल आजादाना माहौल तो naturalism की तरफ जा रहे हैं। ऐसा तो करिकुलम भी चेंज हो रहा है और हमें जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज है वो भी यही है कि बच्चों को बहुत फ्री लिबरेटेड माहौल प्रोवाइड किया जाए। नेक्स्ट is बच्चों को फितरत की किताब से हिस्से आज़ा के जरिए तजुर्बात पर मबनी तालीम हासिल करने के लिए रागिब किया जाए। फितरत की किताब यानी जो नेचुरल सेटिंग है, उस नेचुरल सेटिंग में उनके जो हिस्से आज़ा हैं, 5 सेंसेस हैं, उन सेंसेस क्या है?
Gateways of knowledge. हमारे जिस्म में इल्म कैसे हासिल होता है? 5 अलग अलग दरवाजों से हासिल होता है। उन दरवाजों को खोलना, नेचुरल सेटिंग पे बच्चों को भेजना और वो अपने दरवाजों के हिसाब से इल्म को हासिल करना। नेक्स्ट, फितरत तमाम उलूम का जरिया है। According to them natural nature ही सारी इंफॉर्मेशन, नॉलेज का भंडार है, वही सब नॉलेज रखता है और उसी से हम नॉलेज सीखते हैं। नेचर ही है हमें जो सिखाता है। कुछ हद तक ये सही भी है, ठीक है। आप उसको पढ़िए, उसके मेरिट डीमेरिट्स भी उसमें लिखे हुए हैं। एक मिनट, ओके। फलसफा अमलियत, pragmatism, ठीक है। pragmatism क्या है? फलसफे तसव्वुरियत और फलसफे फितरियत का मुताला हमने अभी देखा। अब इस अकाई में हम क्या देखेंगे? अमलियत, ठीक है। अब अमलियत क्या है? मौजूदा दौर के निज़ाम तालीम पर इस फलसफे से गहरे असरात डाले हैं। प्रैक्टिकली हम आजकल प्रैग्मेटिस्ट ही हो चुके हैं। प्रैग्मेटिस्ट वे में of teaching, pragmatist way of learning को ज्यादा प्रमोट किया जा रहा है, ठीक है। अब ये इसकी पैदाइश और इसके फलने फूलने में अमेरिका के माहिरीन की बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन है। ये फलसफा जो है अमेरिका के फिलोसोफर्स की देन है, ठीक है। फलसफे अमलियत के मुताबिक तमाम चीजें तब्दील होती रहती हैं। अब नेचर में और आइडियल्स में क्या था, जो जैसा है वो वैसा ही रहता है, लेकिन अब अमलियत में क्या है, everything changes its shape, position, okay. हम हकीकत औला का इल्म हासिल नहीं कर सकते या ये हमारे लिए नामुमकिन है। उनके अकॉर्डिंग इस फलसफे के मुताबिक ये है कि हम जो है वो स्पिरिचुअल वाली सिचुएशन को नहीं पहुंच सकते, वो अलग चीज है, वो पाई नहीं जाती, ठीक है। मफरूजात, तजुर्बात की कसौटी पर परख कर हम करीब तरीन इल्म हासिल कर सकते हैं। और देखो, गॉड को देखा नहीं है तो नहीं है, देखा होता, टच कर सकते तो गॉड है ना। हम सिर्फ अब्स्ट्रैक्ट चीजों को ये फिलोसोफर्स नहीं मानते, ये सिर्फ कॉन्क्रीट चीजों को लॉजिकली एविडेंस की बेसिस पर, सबूत की बिना पर और तजुर्बात की बिना पर ही चीजों के वजूद को मानते हैं। फलसफे अमलियत के मुताबिक इंसान के तमाम मसाइल का हल साइंसी तरीके और तजुर्बात के जरिए मालूम किया जा सकता है। बीइंग साइंस टीचर हमें बहुत रैशनल होना चाहिए और बहुत ही क्या कहते हैं, प्रैक्टिकली सोचना चाहिए। या फिर इस philosophy के अकॉर्डिंग क्या है, जो भी प्रॉब्लम है उसको साइंटिफिक तरीके से सॉल्व किया जाता है। आप में से कोई बता सकते हैं साइंसी तरीका क्या है?
Systematic research.
Very good. साइंसी तरीका सिर्फ साइंस टीचर्स।
मुशाहिदा करना, तजुर्बा करना,
वेरी गुड,
और नतीजा अख़ज़ करना।
के बाद नतीजा अख़ज़ करना, सबके लिए इसको आम करना चाहिए।
very good. हाँ, पहले तो यस यस, तो साइंसी तरीका सिर्फ साइंस टीचर्स के लिए नहीं है, ये पूरी दुनिया के लिए साइंसी तरीका एक तरीका है, ठीक है। उसके लिए कोई साइंस आर्ट्स कुछ नहीं है। साइंसी तरीका एक तरीका है जो बहुत ही क्या कहते हैं मुनज़्ज़म तौर से किया जाता है, मुनज़्ज़म होता है, बहुत ऑर्गेनाइज्ड होता है। पहले तो मसले को समझने की कोशिश करते हैं, फिर उसके बाद जैसे फॉर एग्जांपल एक बच्चा है जो रोजाना स्कूल में लेट आ रहा है, तो एज ए टीचर आप इसका सोल्यूशन कैसे करेंगे? आप क्या
वजह मालूम करने की कोशिश करेंगे मैम।
नहीं, पहले उसे बुलाएंगे और चपत लगाएंगे। <laughs>
नहीं मैम, पहले बच्चे को पूछेंगे।
नहीं मैम, पहले रीज़न क्या है उसका, उससे बात करके मालूम करने की कोशिश करेंगे।
अगर
इतना टाइम है आपके पास करने के लिए?
हाँ मैम, पूछ सकते हैं।
मैम ऐसे ही करते हैं मैम।
<laughs> वेरी गुड, अच्छे टीचर्स हैं आप, बिल्कुल सही कहा। पहले उस बच्चे को पहले ऑब्जर्व करेंगे, रोजाना वो कितने कितने दिन वो लेट आता है। पहले हम उसे पूछने से पहले हमारा काम हुआ पार्टिसिपेंट होकर ऑब्जर्व करना, पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन करने की जरूरत है। क्या वो मंडे को ही लेट आता है, ट्यूसडे को ही लेट आता है, क्या पूरे दिन लेट आता है, वो देखना है, ठीक है। फिर उसके बाद में वो किस वक्त लेट आता है वो देखना है। उसके बाद हम उससे पूछेंगे और फिर उसकी अगर प्रॉब्लम हम सॉल्व कर सकते हैं तो हम ट्राई टू सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अगर वो ऐसा मसला है कि वो सॉल्व ही नहीं हो रहा है, वो का हल नहीं हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, उसको और थोड़ी देर एक्स्ट्रा कहीं क्लासेस लेंगे या फिर जो उसका सब्जेक्ट छूटता जा रहा है उसको पढ़ाने की कोशिश करेंगे, उसके नोट्स प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे, या किसी इंटेलिजेंट बच्चे से कहेंगे कि ये बच्चा थोड़ा इस क्लास में नहीं आ पा रहा है, आप उसकी मदद कीजिए, नोट्स शेयर कीजिए, उसको एक्सप्लेन कीजिए। तो ये हो गया मसले को हल करने का तरीका। तो इस तरह से सोचने का ही क्या कहते हैं, इस तरह से मसले को हल करना साइंसी तरीके से मसले को हल करना कहा जाता है, जिसे रिसर्च की लैंग्वेज में एक्शन रिसर्च कहते हैं। आप लोग एक्शन रिसर्च करते हैं क्लासेस में? आप करते हैं एक्शन रिसर्च? हो सकता है एक्शन रिसर्च टर्म आप नहीं जानते होंगे या आपने उसका टर्म का इस्तेमाल नहीं किया होगा, उस इस्तिलाह का इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन आप लोग एक्शन रिसर्च करते हैं क्योंकि टीचर है तो उनके पास रोजाना कुछ ना कुछ मसले होते हैं। कोई बच्चा इंटेलिजेंट होता है, कोई बच्चा डल होता है, एवरेज होता है, कोई बच्चा इंटेलिजेंट होने के बावजूद नहीं पढ़ता है, तो उसको आप अपने तरीके से समझाने की कोशिश करना भी एक्शन रिसर्च है, ठीक है। अब ये फलसफा किसी भी तसव्वुर की मानी मफहूम मालूम करने के लिए इसे तजुर्बे से गुजार कर हासिल होने वाले नताइज को नताइज के जरिए बनाता है। ठीक है, इस फलसफे ने जदीद दौर की तालीमी निज़ाम को न सिर्फ अमेरिका बल्कि दीगर ममालिक में भी गैर मामूली हद तक मुतासर किया है। अब ये कहाँ से लफ्ज महफूज किया गया है, ये सब आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट है फलसफा वजूदियत, existentialism. existentialism यानी क्या कहते हैं, एग्जिस्टेंस, वजूद में जो चीज है उसका तालीम पर काबिल लिहाज असर डालता है। ये जो philosophy existentialism यानी मौजूद होना, वजूद रखना इसका। ठीक है, अब इसलिए इसका मुताला हमारे लिए जरूरी है। ये फलसफा दरअसल एक फिक्री नजरिया है जो इंसानी वजूद पर जोर देता है। इंसान मौजूद है, वजूद रखता है, एग्जिस्ट करता है, इस वाली फिक्र के थ्योरी को ही philosophy ऑफ existentialism कहा जाता है। इस फलसफे के मुताबिक इंसान एक आजाद फर्द की हैसियत से जीने का हक रखता है। फलसफा वजूदियत इंसान को अपनी शख्सियत की आज़ादाना तामीर का अहल और हकदार समझता है। No bondings, no connections, he should be liberated from all evils, all bondings। ठीक है, ये बात भी वाज़ेह रहनी चाहिए कि फ़लसफ़ा वजूदियत मुकम्मल फ़लसफ़ा तालीम के तमाम तकाज़ों को पूरा नहीं करता, मगर इसके बावजूद हम इसके तालीम पर असरात को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। It is not completely implemented in education system, ये पूरी तरह से नहीं ये कर सकता है, मैच नहीं हो रहा है, लेकिन इसके बावजूद इसको हम अवॉइड भी नहीं कर सकते। ठीक है, फ़लसफ़ा तालीम के असातिज़ा और तलबा इससे सर्फ नजर नहीं कर सकते। मौजूदा दौर में इस फ़लसफ़े की तालीम पर वाक़ होने वाले हमागीर असरात का मुताला करना हमारी ज़रूरत है। आजकल existentialism पर भी काफ़ी क्या कहते हैं उसको काम हो रहा है existentialism को। और देखिए सबसे इम्पोर्टेंट आज के ज़माने में जो philosophy फॉलो की जा रही है एज ए टीचर, वो चाइल्ड सेंटर्ड philosophy, ऐसी philosophy जिसमें child is a center and experiential learning को ज्यादा प्रमोट किया जा रहा है, ताकि बच्चे तजुर्बा करके नेचुरल सेटिंग में, नेचुरल वे में चीजों को सीखेंगे तो वो जिंदगी भर उनको नहीं भूलते। ठीक है, आपको कोई सवाल है तो पूछ सकते हैं।
टीचर, मेरा एक डाउट था, वो आपकी क्लास के रिलेटेड नहीं था, नहीं है, मगर जब हम लोग बच्चों को हमारे दीनी इल्म से बच्चों में तरबियत कर, बच्चों के 6 साल से 7 साल की उम्र से जब हम उन्हें सिखाते हैं कि ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, तो हम सवाल पूछने पे पाबंदी होती है हमारे यहाँ। क्यों आप ये क्यों नहीं पूछ सकते कि हमें ऐसा क्यों करना चाहिए? हालांकि कुरान में कई जगह से बहुत मर्तबा जिक्र किया है कि तुम गौर व फिक्र क्यों नहीं करते। पढ़ने वाले के लिए ज़बान कुरान को इंतहाई आसान, तुम्हारे लिए कुरान को आसान किया गया है, मगर तुम उसमें गौर व फिक्र नहीं करते।
सही है आपको।
जब तक ये क्यों सवाल नहीं उठेगा, बच्चे गौर व फिक्र करेंगे ही नहीं।
हम्म।
हमारे यहाँ पर माहौल में टीचर क्यों सवाल पूछने पे पाबंदी है? इवन हमारे आस-पास में भी क्यों क्यों हमें अगर जन्नत है, जहन्नम है, तो मैं मेरे बचपन का एक वाक़या बोलती हूँ टीचर कि मैं मेरी अम्मी के पास बहुत सारी किताबें हैं इस्लामिक मालूमात की।
क्योंकि हम्म। हम्म।
जब बचपन में जब हम लोगों को ईमान मुफ़स्सल और ईमान मुजमल याद दिलाया था, तब बचपन में हम बहन-भाई पूछते थे कि कहाँ है जन्नत?
अच्छा। हम्म। हम्म।
कहाँ है? दिखती क्यों नहीं है?
हम्म।
तो हम अम्मी ने एक वाक़या सुनाया था कि नमरूद ने अल्लाह ताला की खुदाई को चैलेंज करने के लिए ज़मीन पर एक जन्नत बनाई थी, मिस्ल जन्नत जिसमें जैसा उसमें ज़िक्र किया गया है कि जन्नत में ऐसा होगा, ऐसा होगा, वो सारे इकट्ठा करके उसने जन्नत बनाई थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन जैसे ही उसकी जन्नत तैयार हुई, वो उसमें दाख़िल होना चाहता था, उसकी पहली मौत उसी की वाक़े हो गई, क्योंकि उसमें दाख़िल नहीं हो सका वो।
हम्म।
क्योंकि जन्नत में दाख़िल होने के लिए अल्लाह ताला का पहला उसूल यही है कि वहाँ पर मर के जाना है।
वाओ।
आप ज़िंदा उसमें दाख़िल नहीं हो सकते।
वाओ। करेक्ट।
तो अल्लाह ताला के उसूल और ज़वाबित हैं, उसने जन्नत बनाई, उसने मेहनत की, तो उसे जन्नत के मुताबिक उसूल पहला उसूल उसे फ़ॉलो करना है।
हम्म। यस।
तो जब तक आप उसके लिए मेहनत नहीं करेंगे, आप ये क्यों का जवाब मैं अम्मी ने हमें कुछ किताबें दे दी कि मैं जो समझा सकती थी, वो मैंने कह दिया। अब ये क्यों तुम मुझे पढ़ो, पढ़ के मुझे वापस समझाओ कि तुम क्या समझे और मैं क्या समझती हूँ।
वाओ। मैं
ये जो लाइब्रेरीज़ हैं, ये जो किताब खाने हैं, बच्चे जब तक वहाँ तभी पहुँचेंगे जब उनके अंदर ये क्यों आएगा, ये क्यों है, ये ऐसा क्यों है, ये एहसान क्या है, क्यों करना चाहिए एहसान, ईमान क्या है, हम क्यों फ़ॉलो कर रहे हैं, ये क्यों हमें टीचर्स को टीचर हमें लाइब्रेरीज़ बनाने के लिए हम सब सिखाते हैं, लेकिन हम हमारे घरों में बच्चों को ये क्यों की खोज करना नहीं सिखाते टीचर, क्यों?
हम्म। हम्म। हम्म।
जब तक ये क्यों नहीं आएगा बच्चे बच्चे खुद से नहीं खोजेंगे, क्या सीखना है, हमें उन्हें किताबें प्रोवाइड करना पड़ेगा कि तुम यहाँ पढ़ो, तुम ये वाली किताब पढ़ो, तुम इनसे सुनो, तुम इनसे सीखो।
यस।
हम सब उन्हें हम खुद देना चाहते हैं, अज़ खुद उनके लिए ये हमारा education सिस्टम हमें ये क्यों सवाल के लिए जो हमें जब पहले हमने पहले यूनिट में पढ़ा था टीचर, हमने ये ग्रेजुएशन में भी पढ़ा था सोशियोलॉजी में कि जब ये हमारे लिए education सिस्टम नॉलेज किया गया तो यहाँ पे हमारी सवाल पूछने की सलाहियतें रोकी गई कि अगर हमें कहा जा रहा है कि तुम्हें ये क्लर्क है, तुम इतना काम करना है तो हम उतना ही करेंगे, नहीं करोगे तो मार-पीट के करवाएँगे।
हम्म। हम्म।
ये मारने और सज़ा देने का निज़ाम भी वहीं से शुरू हुआ है कि मारेंगे, तुम सवाल नहीं पूछ सकते, जितना तुम्हें कहा गया है तुम्हें उतना करना है बस।
यस।
तुम्हें ये कहा गया है तुम्हें ये फ़ॉलो करना है, ये ट्रेडिशन है तुम्हें फ़ॉलो करना है, तुम क्यों नहीं पूछ सकते पलट कर, हम क्यों करेंगे? जबकि आप देखिए वेस्टर्न कल्चर्स में जो education सिस्टम है उनका, वहाँ पर हर चीज़ उनके रिसर्च थीसिस पे है। बाज़ाब्ता इंटरमीडिएट से, ग्रेजुएशन से उन्हें एक रिसर्च थीसिस दी जाती है ताकि वो खुद से खोजें, खुद से रिसर्च करें, ढूँढें, असाइनमेंट्स ढूँढ कर लिखें।
हम्म।
उन्हें कोई भी रेडीमेड मवाद नहीं दिया जाता टीचर। हमारे पास ये ऐसा नहीं है।
Yes, you are right, good observation. और मैम मैं आपको बता देती हूँ, शाहीन फरहाना, ठीक है ना? तो रीजन क्या है हम क्यों पूछने नहीं देते, मैं बताती हूँ। सबसे बड़ा रीजन ये है कि सवाल जब बच्चा पूछेगा, जवाब देगा कौन? जवाब तो खुद माँ बाप को, खुद टीचर्स को, परफेक्ट आंसर तो किसी को पता नहीं है। क्यों नहीं पता है? क्योंकि खुद मुताला नहीं करते हैं, बस उस अथॉरिटेटिव नॉलेज समझकर जो हमसे बड़े कहे हैं बस उसको फॉलो करते हैं। We don't do research. हम रिसर्च करते हैं बच्चों पे, हम रिसर्च करते हैं तालीम पे। हम कभी भी ये नहीं सोचते कि एग्जैक्टली नमाज कैसे पढ़ते हैं, क्यों पढ़ते हैं। हम तो बस फॉलो करते आए हैं, ब्लाइंडली फॉलो कर रहे हैं चीज।
हाँ, हम जितना मिला वही पहुंचाते हैं।
जी, जितना मिला वही पहुंचाते हैं। ये रीजन है जिसकी वजह से हमारे पास खुद ही स्टफ नहीं है। हमने कौन सा कुरान शरीफ को तर्जुमे के साथ पढ़ा है? जब हमसे सवाल किया जाएगा तो हमने पढ़ा नहीं है। हम में से कौन है, कितने लोग हैं जो कुरान शरीफ को तर्जुमे के साथ बामानी पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं? नहीं, कुरान डेली सब लोग पढ़ते हैं, कोई छोड़ते नहीं है। सुबह पढ़ते हैं, अगर नहीं तो रात में पढ़कर सोते। क्यों? क्योंकि वो उसको हम एक कंपलसरी एक्टिविटी समझ रहे हैं और वो कैसा नेचुरल वे में कर दे रहे हैं। कैसे हमारे अंदर पढ़ना तो हमें आ गया कुरान शरीफ, समझना नहीं आया, अमल करना नहीं आया। इसी वजह से, वो डर की वजह से हम बच्चों को सवाल पूछने नहीं देते। अगर सवाल पूछे तो हम जवाब कहाँ से देंगे, हमें तो खुद ही नहीं पता है। ये एक रीजन है। तो बच्चों को वो जो कह रहे हैं ना, एटमॉस्फेयर प्रोवाइड करना भी हमारा काम है, वो क्यों वाली सिचुएशन में लाना भी हमारा ही काम है। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी पेरेंट्स और टीचर्स की यहाँ ज्यादा है कि बच्चे के दिमाग को खोलना, उसके अंदर सवाल पैदा करना, ठीक है। तो वो सवाल पैदा करने वाली सिचुएशन भी हम ही प्रोवाइड करना और हम जवाब देकर उसको तस्कीन भी हम ही प्रोवाइड करना है। तो हमारा काम ज्यादा है। अब वो काम ज्यादा हमसे नहीं होगा, इसीलिए हमारे माशरे में नमाज और कुरान तो पढ़ी जा रही है, उसका अमल और समझ दोनों बहुत दूर है, ठीक है। इस वजह से क्या हो रहा है, we are avoiding situation of क्यों। नहीं नहीं, अल्लाह बोला है करना है, सवाल नहीं पूछना, जो बोला है वो चुपचाप करना है। क्यों करना है? लॉजिक है, कुरान शरीफ में मौजूद है, लेकिन हम सब लोग उसको बहुत ज्यादा, आप में से कुछ लोग पढ़ते भी होंगे, मैं ऐसा नहीं कर रही हूँ, but majority of us Quran शरीफ को एक मुकद्दस किताब समझकर सिर्फ उसको पढ़ना, समझना और अमल करने वाली स्टेज पर नहीं है। अलावा उसके दीन की बातों का जो कल्चर है वो भी आपकी मम्मी को मैं रियली अप्रिशिएट कर रही हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगा वो सुन के कि वो अपने बच्चों को इस तरह से करते थे। इतने हम लोग मसरूफ जिंदगी में हो चुके हैं कि हम बस करने के काम जो है वो अपनी जो एकेडमिक लाइफ है, हमारी जो दुनियावी जिंदगी है, उससे उसमें इतना खो चुके हैं कि उसको ही फर्स्ट प्रायोरिटी दे रहे हैं। मौलवी साहब को आधा घंटा या 1 घंटे की इजाजत है, स्कूल बच्चे को हम दिन तमाम भेज रहे हैं। तो ये है, हमारी भी लाइफ स्टाइल बहुत अजीब है और जिसकी वजह से बच्चों में वो क्यों क्यों पूछने वाले बच्चे भी बहुत कम है मैम, बहुत कम है। वो बस चुपके से जल्दी जल्दी सब कुछ कंप्लीट करके रहना चाहते हैं। सवाल पूछने वाले बच्चे तो अब बहुत कम है। क्यों? क्योंकि हमने वो माहौल भी नहीं दिया और उनको भी उसमें दिलचस्पी नहीं है, क्योंकि माँ बाप को भी दिलचस्पी नहीं है। ये रीजन हो सकता है। तो अल्लाह ताला हम सबको हिदायत दे कि हम जो है थोड़ा अल्लाह ताला की तरफ स्पिरिचुअली भी सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि सुकून हमें रब से ही मिलेगा। सुकून हमें कितने भी बड़े ओहदे मिल जाएं, कितने भी सारी एसेट्स मिल जाएं, कितने भी हालात ज़िंदगी बेहतर से बेहतरीन हो जाए, बड़ी से बड़ी हमारी बिल्डिंग बन जाए, 1 से 4 कार हो जाए, सुकून नहीं मिलेगा। सुकून तो हमें याद इलाही और रब से ही जुड़ने से मिलता है। Okay, anything else to be discuss? थोड़ी देर के लिए सब लोग अपना कैमरा ऑन कर सकते हैं, वॉइस नहीं camera. I will take a pic. Okay, hello. मुझे लगता है बस ऐसे ऑन करके छोड़ देते हैं ये लोग, ज्वाइन करके। Not serious.
एक मिनट। नहीं मैम।
देखो दूसरे जो पार्टिसिपेंट्स हैं शायद वो लोग बिजी हैं या क्या, आप लोग क्लासरूम में हैं?
क्लास में है मैम।
ओके ओके ठीक है, आपको समझ आ गया मैंने जो बताया वो ठीक ठीक समझ में आ गया?
हाँ हाँ, हेडसेट
ओके
जी जी मैम।
डाले हुए हैं, हेडसेट डाल के सुन रहे हैं।
यस, मैं समझ गई। और एक मिनट, मैं वसीम से
अस्सलाम वालेकुम मोहसिना मैम।
यस मैम, मैम मैं क्लास वाइंड अप करना चाह रही हूँ क्योंकि मेरा कंटेंट खत्म हो गया है।
ओके।
जी। बेहद शुक्रिया मोहसिना मैम, क्योंकि आज आपने बहुत ही जो यानी कहेंगे ना एक किस्म का डिफिकल्ट टाइटल था ये इंडियन फिलोसॉफीज का, उसमें sankhya वगैरह, तो ये इतना आसान नहीं होता है, लेकिन ये कहीं ना कहीं हमारे तालीमी निज़ाम में इसका इतलाक़ बहुत ज़्यादा है और बहैसियत यानी इंडियंस ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम हमारे जो फिलोसॉफीज़ है उसको समझे और उसका तालीमी पस मंज़र में क्या इतलाक़ हो सकता है उसको समझने की कोशिश करें। बहुत डिफ़िकल्ट चीज़ें हैं इसमें, क्योंकि sankhya को समझना इतना आसान नहीं है, लेकिन आपने इतनी खूबसूरती से उसको समझाया है। यकीनन हमारे जितने भी असातिज़ा इकराम जो इस सेशन में जुड़े हैं वो इससे फ़ायदा यकीनी तौर पर उठाएंगे और कहीं ना कहीं उसका इतलाक़ भी करने की कोशिश करेंगे। सो आज के इस सेशन के लिए मैं आपका और तमाम जितने भी नाज़रीन हैं जो शुरका है, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। बेहद शुक्रिया मैम।
Thank चैनल तालीमी, तकनीकी, तहकीकी, बसीरत, तहरीकी और तंजीमी वीडियोस फराहम करता है।
सेकंड।
मज़ीद बसीरत हासिल करने के और प्रोग्राम में हिस्सा लेने के लिए लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करें। जल्द ही मिलते हैं अगली वीडियो में।